आउस बिल्लेहिम निशेटान इवरजीम बिसमिल्लेहिर ररह्मान इवरहीम असलाम इकम ये स्टुडेंट्स, आपसो ये विल वी फाइन इन इस वीडियो वी डिस्कस यूज ओफ नीड तो बी आपसो ये स्टुडेंट्स, आप साथ ठीक ठाक होंगे आज के हम अपनी इस वीडियो में देखेंगे यूज ओफ नीड तो बी हम नीड तो बी को किसलिए यूज करते हैं इसके साथ हमने कौन सी वर्ब की फॉर्म को यूज करना है और टैंसे में हमने कैसे चेंजिस करनी हैं यह आज हम सब देखेंगे अपनी आज की इस वीडियो में विज सिंपल एड एजी एक्जामपल्स जी तो फिर्स नमर पे हमरे पांस है नीड टूबी नीड टूबी का इसमाल मरम्मत या बेहतरी के लिए किया जाता है किसी भी चीज की मरम्मत या बेहतरी करने के लिए हम नीड टूबी को यूज करते हैं जैसे चूतों को पालिश होने की जरूरत है गड़ी को मरम्मत होने की जरूरत है तो इन दोनों संटेंस के लिए हम क्या यूज करेंगे नीड टूबी need to be का इसमाल मुरमत या बहतरी के लिए किया जाता है और इसके साथ हमने verb की third form को use करना है और इसका इसमाल तमाम जमानों के साथ किया जाता है लेकिन तबदीलिया जमाने के मताबक होगी ठीक है present, past, future जो भी है तबदीलिया जो होगी tense में changes जो होगी वो जमानों के मताबक होगी tenses के मताबक होगी changes simply अगर हम बात करें तो need to be को हमने मुरमत या बहतरी के लिए इसमाल करना है और अपकी third form को use करना है और इसमें tense में changes जो है वो जमाने के मताबक होगी ठीक है, अब हम इसके कुछ examples देखते है जी, example one हमारे पास है तुम्हारे जोतों को polish होने की जरूरत है ठीक है, अब जरूरत है जोतों को बहतरी की जरूरत है ठीक है, तो your shoes need to be polished अब जोतों को अच्छा दिखने के लिए और जोतों की बहतरी के लिए इसको polish की जरूरत है तो हमने यहां पे need to be को use करना है तम्हारे जूतों को polish होने की जरूरत है Your shoes need to be polished अब चैनल हमने यहां पे polished third form को use किया है और need to को use किया है Your shoes need to be polished दूसरे नमबर पर हमारे पास example है Your watch does not need to be repaired तम्हारी गड़ी को मुरमत होने की जरूरत नहीं है Your watch does not need to be repaired अब हमारे पास दूसरे एक्जामपल में जो sentence है वो negative है कि तम्हारी गड़ी को मुरमत होने की जरूरत नहीं है तो हमने इस यहां पे लिखा है Your watch does not need to be repaired थर्ड नमबर पर हमारे पास example है क्या कपड़ों को दूलने की जरूरत थी interrogative sentence हमारे पास है Did the cloths need to be washed क्या कपड़ों को दूलने की जरूरत थी Did the cloths need to be washed Build the wall need to be built के दवार को तमील होने की जरूरत होगी इसको तलीम दिये जाने की जरूरत होनी चाहिए He should need to be educated होनी चाहिए होनी चाहिए हमारे पास आया है तो हम यहां पर should का use करेंगे ठीक है यहां कि उसको जरूरत भी है तो साथ में हमने need का भी use करना है और third form हमने use करना है educated He should need to be educated इस slide पर हमारे पास last example है गाड़ी को दूलने की जरूरत हो सकती है The car can need to be washed The car can need to be washed Next example हमारे पास हो सकते है खत को दस्तखत होने की जरूरत हो The letter may need to be signed क्या फूलों को सजाने की जरूरत थी Did the flowers need to be decorated क्या फूलों को सजाने की जरूरत थी Did the flowers need to be decorated किसको दावत दिये जाने की जरूरत है Who needs किसको जरूरत है Who needs to be invited मकान को साफ किये जाने की जरूरत है The house needs to be cleaned मुसलमानों को मुथहद होने की जरूरत है The Muslims need to be united लास्ट एक्जेम्पल हमरे पास है इसलामी कल्चर अपनाए जाने की जरूरत है The Islamic culture needs to be adopted इसलामी कल्चर needs to be adopted यह थी हमरे पास कुछ एक्जेम्पल्स need to be की जहां पर हमने Tenses के मताबग उसमें Changes की और Verb की थर्ड फॉर्म को यूज किया और किसी भी चीज की बेहतरी या मरेम्प के लिए need to be को यूज किया और हमने Negative, Interrogative और Simple Sentence को Tenses के मताबग उनमें Changes की Hope so आपको अच्छे समझ आ गया होगा Thanks for watching, Take care, Allah Hafiz